नाउ स्टूडेंट्स, अब हम अपने इस लेक्चर के अंदर uh, जो Young's double slit experiment है उसका सेकंड पार्ट कवर करेंगे। तो सेकंड पार्ट में हम ये जो पी पॉइंट हमने अपनी रे डायग्राम के अंदर कंसीडर किया था, तो इस पी पॉइंट को हम रिप्रेजेंट करेंगे, लाइक क्या हम इसकी पोजीशन को ड्राइव करेंगे, पोजीशन फाइंड करेंगे। अगर ये Bright फ्रिंज है तो Bright फ्रिंज की पोजीशन, अगर ये Dark फ्रिंज होगा तो Dark फ्रिंज की पोजीशन, ठीक है। तो सिंपल हम जो derivation करने जा रहे हैं अब वो है पोजीशन ऑफ फ्रिंजेस, ठीक है, यानी हमारा पी पॉइंट इस ओ पॉइंट से स्क्रीन पर ये कितने डिस्टेंस पर है, ठीक है। नाउ तो सिंपल अगेन हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखें इस रे डायग्राम के अंदर तो एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, ठीक है, जो कि ए बी डी है, ठीक है। ये तो एक ट्रायंगल जो यहाँ यहाँ पे आपको हाईलाइट भी हो रहा है। इस ट्रायंगल के अंदर अगर हम देखें तो ए के ऊपर एंगल थीटा फॉर्म हो रहा है, डी पे 90 डिग्री है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो थीटा के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर और जो आपके पास 90 डिग्री होता है उसके सामने वाली साइड हाइपोटेनस को रिप्रेजेंट करती है, और ये वाली जो साइड यानी एडी होगी वो बेस को रिप्रेजेंट करेगी, ठीक है। इसी तरह एक और ट्रायंगल यहाँ पर हमारे पास बन रहा है which is delta P E O, ठीक है। अगर हम इस ट्रायंगल को देखें तो देखें यहाँ ये ट्रायंगल भी हाईलाइट हो रहा है, ठीक है, पी ई ओ, ठीक है, ये जो ब्लू से हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। अच्छा, अब इन दोनों ट्रायंगल्स को अगर हम देखें तो ये दोनों ट्रायंगल्स राइट एंगल ट्रायंगल है। अच्छा, अगर हम अपने दूसरे ट्रायंगल पीईओ को देखें तो ये एंगल फॉर्म हो रहा है ई के ऊपर, इसके सामने वाली साइड विच इज वाई जो कि हमारे रिक्वायर्ड है परपेंडिकुलर होगी, और ओ के ऊपर 90 डिग्री बन रहा है तो इसके सामने वाली साइड, ठीक है, विच इज पीई, ये हमारा हाइपोटेन्यूज होगा, और ईओ ये बेस होगा जो कि कैपिटल एल के इक्वल है। अच्छा, अब ये जो दो ट्रायंगल्स हैं, ट्रायंगल ए बी डी और ट्रायंगल पीईओ, ये दोनों ट्रायंगल्स बेसिकली आपके राइट एंगल ट्रायंगल्स हैं, ठीक है। तो अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल्स हैं तो इन पर हम ज्योमेट्रिक प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। अब सिंपल हम क्या ज्योमेट्री की प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं कि भाई ये जो दोनों ट्रायंगल्स हैं ना, राइट एंगल ट्रायंगल, इनके परपेंडिकुलर्स का रेशो, यानी कि अगर हम देखें तो जो हमारा ट्रायंगल ए बी डी है उसकी ये वाली साइड जो है वो परपेंडिकुलर है जो कि एस से हमने यहाँ रिप्रेजेंट की है। अच्छा, इसी तरह अगर ट्रायंगल पी ई ओ को देखें तो पी ई ओ ट्रायंगल की ये वाली साइड जो कि पी ओ है, हमने इसको वाई रिप्रेजेंट किया है, ये परपेंडिकुलर है। तो दोनों ट्रायंगल के परपेंडिकुलर्स का रेशो इक्वल होगा दोनों ट्रायंगल्स के हाइपोटेन्यूज के रेशो के। अब यहाँ पर जो हाइपोटेन्यूज है हमारे पास वो है पीई, ठीक है, पीईओ ट्रायंगल का, और ये जो हमारे पास ए बी साइड है दूसरे ट्रायंगल की, ठीक है, उसका हाइपोटेन्यूज है स्मॉल डी। अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करूं तो ये कुछ यूं लिखा जाएगा एस अपॉन वाई, यानी जो एक ट्रायंगल है ए बी डी उसका परपेंडिकुलर एस, ठीक है, दूसरे ट्रायंगल का परपेंडिकुलर वाई, ठीक है। अच्छा, परपेंडिकुलर का रेशो हो गया is equal to A B. अब आप देखो अगर तो यहाँ पे है ए बी जो कि हाइपोटेन्यूज को रिप्रेजेंट कर रहा है, 90 डिग्री के ये सामने है ए, ए बी, ठीक है, जो कि डी के इक्वल अभी हम आगे जाके इसको लिखेंगे। तो A B which is the hypotenuse of A B D triangle divided by P E. P E जो है हमारे पी ई ओ ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज है, यानी ये वाली जो साइड आपको नजर आ रही है ये, ठीक है, ये पी ई बेसिकली हाइपोटेन्यूज है। तो दोनों ट्राइंगल के हाइपोटेन्यूज ए बी हाइपोटेन्यूज है, पी ई हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, एस परपेंडिकुलर है, वाई परपेंडिकुलर है, यानी ज्योमेट्रिक प्रॉपर्टी क्या अप्लाई हो रही है, परपेंडिकुलर्स का रेशो, ठीक है, इक्वल है हाइपोटेन्यूज के रेशो के। नाउ अब हम अपने ए बी की अगर वैल्यू पुट करें तो देखिए यही वाली इक्वेशन कुछ यूं लिखी जाएगी, S upon Y is equal to D upon P E. Now अब यहाँ पर एक बड़ी सिंपल सी बात हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं कि जो ये हमारा पी ई ओ ट्राइंगल है, ठीक है, अगर हम पी पॉइंट को ओ से क्लोज करते जाएं, ठीक है, यानी ये जो वाई की लेंथ है अगर ये बहुत ही कम हो तो हमारा जो पी ई है वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल हो जाएगा ई ओ के, ठीक है। यानी अगर आप देखें ना तो ये जो पी पॉइंट है, आप खुद अगर पी पॉइंट को क्लोज करते जाएं करते जाएं तो जो पी ई की लेंथ है, ये वाली लेंथ, ठीक है, ये लेंथ, अ, क्लोज होती जाएगी, क्लोज होती जाएगी किससे, बेस से, ई ओ है जो, ठीक है। अगर पी पॉइंट आप नीचे की तरफ मूव करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, अगर, अगर, अगर एक पॉइंट ऐसा आता है कि बिल्कुल क्लोज हो जाता है ओके, परपेंडिकुलर हमारा बहुत छोटा हो जाता है पी ई ओ ट्रायंगल का, तो जो हमारे पास लेंथ होगी पी ई की वो इक्वल नजर आ रही होगी ई ओ के, ठीक है। आप खुद भी अगर इसको ड्रॉ करना चाहें तो पी पॉइंट को ड्रॉ करते हुए आप बिल्कुल एग्जैक्टली ओ के ऊपर ही ले आए, ठीक है, इवन तो आपको जो है वो, अ, किसके इक्वल मिलेगी लेंथ, ई ओ के इक्वल लेंथ मिलेगी पीई की। तो यहाँ पे हम ये कहते हैं कि अगर हमारे पास Young's double slit experiment हम परफॉर्म पर करते हैं तो इसमें जो ये स्लिट्स का आपका जो वो है स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले, ठीक है, तो ये पाथ डिफरेंस ये बहुत कम होता है, यानी कि जो आपके पास पी ओ का डिस्टेंस है फ्रिंज का, ये बहुत ही शॉर्ट होता है, बहुत कम होता है, इसकी लेंथ कम होती है, इसलिए पीई अप्रोक्सीमेटली ई ओ के इक्वल आएगा। तो हम यहाँ पर ये वाला पॉइंट मेंशन करते हैं कि असल में इस एक्सपेरिमेंट के अंदर जो वाई है ना वो बहुत स्मॉल होता है उसका, उस डिस्टेंस के कंपेयर में जो स्क्रीन और स्लिट्स के दरमियान है, यानी ये जो वाई है ये हमारा फ्रिंज की पोजीशन है, ठीक है, ये फ्रिंज की पोजीशन ये बहुत ही कम होती है, ठीक है, स्क्रीन और स्लिट्स के दरमियान डिस्टेंस से। और अगर ऐसी कंडीशन होती है तो जो पीई है वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल हो जाता है ईओ के, और हमें मालूम है ईओ जो है वो कैपिटल एल के इक्वल है, ठीक है। नाउ तो अब जो हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है S upon Y D upon PE, इसके अंदर हम अपनी जो हमारा पीई है उसकी वैल्यू पुट करते हैं। तो देखिए ये इक्वेशन हो जाएगी S upon Y D upon L, ठीक है। पीई की जगह एल को हमने रिप्लेस कर दिया। नाउ अब अगर हम देखें तो हमें वाई चाहिए, तो हम वाई की फॉर्म में अपनी इक्वेशन को अरेंज कर लेते हैं जो कि हमें फाइंड करना है, which is the position of fringes. Now तो y is equal to L, ठीक है, एल दूसरी तरफ चला जाएगा, एस अपॉन डी, ये एज इट इज है, ठीक है। यानी हमने, अ, इक्वेशन को अरेंज कर लिया फॉर वाई, ये हमारी इक्वेशन नंबर 1 बन गई है। अब ये हमारे पास पोजीशन है, यहाँ पर एस हमारा पाथ डिफरेंस है। अब हम क्या करते हैं, अगर हमें पोजीशन फाइंड करनी है Bright फ्रिंज की, तो जो पाथ डिफरेंस हम यूज करेंगे यानी एस की वैल्यू यूज करेंगे वो बेसिकली इक्वल होगी एम लैम्डा, यानी अगर ये Bright फ्रिंज है तो constructiveinterference है, और कंस्ट्रक्टिव, constructiveinterference में पाथ डिफरेंस की वैल्यू होती है एम लैम्डा। तो एम लैम्डा को इक्वेशन 1 में हम पुट कर देते हैं अगर, तो ये हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी y is equal to L M lambda divided by D, S की जगह वैल्यू पुट कर दी है, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है ये बेसिकली पोजीशन रिप्रेजेंट कर रही है Bright फ्रिंज की, ठीक है। तो हम जो है क्या करते हैं, इस इक्वेशन को कुछ इस तरह लिख लेते हैं कि y which is the position of Bright fringe, इसके सब स्क्रिप्ट में Bright, uh, Bright fringe लिख दिया, ठीक है, और M L lambda by D, ठीक है, या लैम्डा अपॉन डी। तो ये हमारे पास जो इक्वेशन आ रही है, वैल्यू आ रही है, ये शो कर रही है पोजीशन ऑफ Bright फ्रिंज। इसी तरह अगर हम Dark फ्रिंज की बात करें तो जस्ट हमको जो एस की वैल्यू है जो कि पाथ डिफरेंस है, जो कि distructiveinterference यानी Dark फ्रिंज के लिए इक्वल होगा m plus half lambda. Just equal equation, uh, 1 से 1 में आप वैल्यू पुट कर दीजिए तो आपके पास इक्वेशन आ जाएगी y is equal to L into m plus half lambda by d, ठीक है। तो अगर हम इस इक्वेशन को Dark फ्रिंज के लिए मेंशन कर लें तो y जो कि Dark फ्रिंज के लिए वो क्या हो जाएगा, m plus half L lambda upon d। तो ये जो फॉर्मूला है ये distructiveinterference यानी Dark फ्रिंज की पोजीशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। Now thank you so much students, Allah Hafiz.